टोपी शुक्ला कहानी के लेखक राही मासूम रज़ा हैं। इस कहानी के माध्यम से लेखक बचपन की बात करता है। बचपन में बच्चे को जहाँ से अपनापन और प्यार मिलता है, वह वहीं रहना चाहता है। यह नामों का जो चक्कर होता है, वह बहुत ही अजीब होता है। परंतु खुद देख लीजिए कि केवल नाम बदल जाने से कैसी कैसी गड़बड़ हो जाती है। यदि नाम कृष्ण हो तो उसे अवतार कहते हैं और अगर नाम मोहम्मद हो तो उसे पैगंबर कहते हैं, अर्थात पैगाम देने वाला। कहने का अर्थ है कि एक को ईश्वर और दूसरे को ईश्वर का पैगाम देने वाला कहा जाता है। नामों के चक्कर में पड़कर लोग यह भूल जाते हैं कि दोनों ही दूध देने वाले जानवरों को चराया करते थे। दोनों ही पशुपति गोवर्धन और ब्रिज में रहने वाले कुमार थे। प्रस्तुत पाठ में भी लेखक ने दो परिवारों का वर्णन किया है, जिसमें से एक हिंदू और दूसरा मुस्लिम परिवार है। दोनों परिवार समाज के बनाए नियमों के अनुसार एक दूसरे से नफरत करते हैं, परंतु दोनों परिवार के दो बच्चों में गहरी दोस्ती हो जाती है। ये दोस्ती दिखाती है कि बच्चों की भावनाएं किसी भेदभाव को नहीं मानती। आज के समाज के लिए ऐसी ही दोस्ती की आवश्यकता है जो धर्म के नाम पर खड़ी दीवारों को गिरा सके और समाज का सर्वांगीण विकास कर सके। प्रस्तुत पाठ में लेखक टोपी की कहानी पाठकों को सुनाना चाहते हैं, इसीलिए लेखक कहता है कि वह इफ़्फ़न की कहानी पूरी नहीं सुनाएगा, बल्कि केवल उतनी ही सुनाएगा जितनी टोपी की कहानी के लिए उसे जरूरी लग रही है। इफ़्फ़न टोपी की कहानी का एक ऐसा हिस्सा है जिसके बिना शायद टोपी की कहानी अधूरी है। ये दोनों लेखक की कहानी के दो चरित्र हैं। एक का नाम बलभद्र नारायण शुक्ला है और दूसरे का नाम सैयद जरगाम मुर्तुजा है। एक को सभी प्यार से टोपी कहकर पुकारते हैं और दूसरे को इफ़्फ़न। इफ़्फ़न की दादी पूरब की रहने वाली थी। नौ या दस साल की थी जब उनकी शादी हुई और वह लखनऊ आ गई, परंतु जब तक जिंदा रहीं वह पूरब की ही भाषा बोलती रहीं। लखनऊ की उर्दू तो उनके लिए ससुराल की भाषा थी। उन्होंने तो मायके की भाषा को गले लगाए रखा था, क्योंकि उनकी इस भाषा के सिवा उनके आसपास कोई ऐसा नहीं था जो उनके दिल की बात समझ पाता।
जब उनके बेटे की शादी के दिन आए तो गाने बजाने के लिए उनका दिल तड़पने लगा, परंतु इस्लाम के आचार्यों के घर गाना बजाना भला कैसे हो सकता था। बेचारी का दिल उदास हो गया। लेकिन इफ़्फ़न के जन्म के छठे दिन स्नान पूजन उत्सव पर उन्होंने जी भरकर उत्सव मना लिया था। लेखक कहता है कि इफ़्फ़न की दादी किसी इस्लामी आचार्य की बेटी नहीं थी, बल्कि एक जमींदार की बेटी थी। दूध घी खाती हुई बड़ी हुई थी, परंतु लखनऊ आकर वह उस दही के लिए तरस गई थी। जब भी वह अपने मायके जाती तो जितना उसका मन होता जी भर के खा लेती थी, क्योंकि लखनऊ वापस आते ही उन्हें फिर से मौलविन बन जाना पड़ता था। इफ़्फ़न को अपनी दादी से बहुत ज़्यादा प्यार था। प्यार तो उसे अपने अब्बू, अम्मी, बड़ी बहन और छोटी बहन नुजहत से भी था, परंतु दादी से वह सबसे ज़्यादा प्यार किया करता था। अम्मी तो कभी-कभार इफ़्फ़न को डांट देती थी और कभी-कभी तो मार भी दिया करती थी। बड़ी बहन भी अम्मी की ही तरह कभी-कभी डांटती और मारती थी। अब्बू भी कभी-कभार घर को न्यायालय समझकर अपना फैसला सुनाने लगते थे। नुजहत को जब भी मौका मिलता वह उसकी कॉपियों पर तस्वीरें बनाने लगती थी। बस एक दादी ही थी जिन्होंने कभी भी किसी बात पर उसका दिल नहीं दुखाया था। वह रात को भी उसे बहराम डाकू, अनार परी, बारह बुर्ज, अमीर हमजा, हातिम ताई और पंचफुला रानी की कहानियाँ सुनाया करती थी। इफ़्फ़न की दादी की बोली टोपी के दिल में उतर गई थी। उसे भी इफ़्फ़न की दादी की बोली बहुत अच्छी लगती थी। इफ़्फ़न की दादी टोपी को अपनी माँ की पार्टी की दिखाई दी। कहने का अर्थ है कि टोपी की माँ और इफ़्फ़न की दादी की बोली एक जैसी थी। टोपी को अपनी दादी बिल्कुल भी पसंद नहीं थी। उसे तो अपनी दादी से नफरत थी। वह पता नहीं कैसी भाषा बोलती थी। टोपी को अपनी दादी की भाषा और इफ़्फ़न के अब्बू की भाषा एक जैसी लगती थी। लेखक कहता है कि टोपी जब भी इफ़्फ़न के घर जाता था तो उसकी दादी के ही पास बैठने की कोशिश करता था। टोपी को इफ़्फ़न की दादी का हर एक शब्द शक्कर की तरह मीठा लगता था। पके आम के रस को सुखाकर बनाई गई मोटी परत की तरह मज़ेदार लगता था।
तिल के बने व्यंजनों की तरह अच्छा लगता था। लेखक कहता है कि इफ़्फ़न की दादी टोपी से हमेशा एक ही सवाल पूछकर बात आगे बढ़ाती थी कि उसकी अम्मा क्या कर रही है। पहले पहले तो टोपी को समझ में नहीं आया कि ये अम्मा क्या होता है, परंतु बाद में उसे जब समझ में आ गया कि माता जी को ही अम्मा कहा जाता है, तब टोपी ने अम्मा शब्द सुना तो उसे यह शब्द बहुत अच्छा लगा। जिस तरह गुड़ की डली को मुंह में रखकर उसके स्वाद का आनंद लिया जाता है, उसी तरह वह इस शब्द को भी बार बार बोलता रहा। अम्मा, अब्बू, बाजी, उसे यह शब्द बहुत पसंद आए। एक दिन टोपी को बैंगन का भुर्ता जरा ज़्यादा ही अच्छा लगा। राम दुलारी टोपी की माँ खाना परोस रही थी। टोपी ने कह दिया कि अम्मी जरा बैंगन का भुर्ता और देना। अम्मी यह शब्द सुनते ही मेज पर बैठे सभी लोग चौंक गए। उनके हाथ खाना खाते खाते रुक गए। वे सभी लोग टोपी के चेहरे की ओर देखने लगे। टोपी की दादी सुभद्रा देवी तो उसी वक्त खाने की मेज से उठ गई थी और टोपी की माँ राम दुलारी ने टोपी को फिर बहुत मारा। वह एक ही बात बार बार पूछ रही थी कि क्या अब वो इफ़्फ़न के घर जाएगा। इसके उत्तर में हर बार टोपी हाँ ही कहता था। मुन्नी बाबू और भैरव जो टोपी के भाई थे, वे टोपी की पिटाई का तमाशा देखते रहे। लेखक कहता है कि जब टोपी की पिटाई हो रही थी, उसी समय मुन्नी बाबू एक और बात जोड़कर बोले कि एक दिन उन्होंने इसे रहीम कबाबची की दुकान पर कबाब खाते हुए देखा था। पर सच तो यह था कि टोपी ने मुन्नी बाबू को कबाब खाते हुए देख लिया था और मुन्नी बाबू ने उसे एक इकन्नी रिश्वत की दी थी ताकि टोपी घर पर उनकी शिकायत न कर दे। उस दिन तो टोपी की इतनी पिटाई हो गई थी कि उसका सारा शरीर दर्द कर रहा था। दूसरे दिन जब टोपी स्कूल गया और स्कूल में इफ़्फ़न से मिला तो उसने उसे पिछले दिन की सारी बातें बता दी। दोनों भूगोल शास्त्र की कक्षा को छोड़कर बाहर निकल गए। पंचम की दुकान से इफ़्फ़न ने केले खरीदे, क्योंकि बात यह थी कि टोपी फल के अलावा बाहर की किसी भी चीज़ को हाथ नहीं लगाता था। टोपी बहुत ही भोलेपन से इफ़्फ़न से कहता है कि क्या ऐसा नहीं हो सकता कि वे लोग दादी बदल लें, उनकी दादी इफ़्फ़न के घर और इफ़्फ़न की दादी उनके घर आ जाए।
टोपी कहता है कि उसकी दादी की बोली तो इफ़्फ़न के परिवार की बोली की तरह ही है। टोपी की इस बात का जवाब देते हुए इफ़्फ़न कहता है कि टोपी की यह इच्छा पूरी नहीं हो सकती। उसके अब्बू यह बात नहीं मानेंगे, क्योंकि उसकी दादी उसके अब्बू की अम्मा भी तो है। जब टोपी और इफ़्फ़न बात कर रहे थे, उसी समय इफ़्फ़न का नौकर आया और खबर दी कि इफ़्फ़न की दादी का देहांत हो गया है। शाम को जब वह इफ़्फ़न के घर गया तो वहाँ शांति थी। घर लोगों से भरा हुआ था, परंतु एक दादी के ना होने से उसे पूरा घर खाली लग रहा था, जबकि टोपी को दादी का नाम भी मालूम नहीं था, परंतु उसका इफ़्फ़न की दादी से बहुत गहरा संबंध हो गया था। दोनों बच्चे अपने घरों में अजनबी और भरे घर में अकेले थे, क्योंकि दोनों को ही उनके घर में समझने वाला कोई नहीं था। दोनों ने एक दूसरे का अकेलापन दूर कर दिया था। टोपी इफ़्फ़न को सहानुभूति देता हुआ कहता है कि इफ़्फ़न की दादी की जगह उसकी दादी मर गई होती तो ठीक होता। लेखक कहता है कि टोपी ने 10 अक्टूबर सन 45 को कसम खाई कि अब वह किसी भी ऐसे लड़के से कभी भी दोस्ती नहीं करेगा जिसके पिता कोई ऐसी नौकरी करते हों जिसमें बदली होती रहती हो। 10 अक्टूबर सन 45 का टोपी के जीवन के इतिहास में बहुत अधिक महत्व है, क्योंकि इस तारीख को इफ़्फ़न के पिता बदली पर मुरादाबाद चले गए। टोपी दादी के मरने के बाद तो अकेला महसूस कर ही रहा था और अब इफ़्फ़न के चले जाने पर वह और भी अकेला हो गया था, क्योंकि दूसरे कलेक्टर ठाकुर हरिनाम सिंह के तीन लड़कों में से कोई भी उसका दोस्त नहीं बन सकता था। डब्बू बहुत छोटा था, बिल्लू बहुत बड़ा था, गुड्डू था तो उसके बराबर का, परंतु केवल अंग्रेजी बोलता था। अब न तो इफ़्फ़न था और न ही इफ़्फ़न की दादी जो उसे समझ सके। घर में ले देकर एक बूढ़ी नौकरानी सीता थी जो उसका दुख दर्द समझती थी, तो अब वह सीता के साथ ही समय गुजारने लगा। ठंड के दिन शुरू हो गए थे और मुन्नी बाबू के लिए कोट का नया कपड़ा आया और भैरव के लिए भी नया कोट बना, लेकिन टोपी को मुन्नी बाबू का पुराना कोट मिला। वैसे कोट बिल्कुल नया ही था, क्योंकि जब वह बनाया गया था तब वह मुन्नी बाबू को पसंद नहीं आया था। टोपी ने वह कोट उसी वक्त दूसरी नौकरानी केतकी के बेटे को दे दिया और वह खुश हो गया।
नौकरानी के बच्चे को दे दी गई कोई भी चीज़ वापस तो ली नहीं जा सकती थी, इसीलिए तय हुआ कि टोपी ठंड ही खाएगा। इस पर दादी और टोपी के बीच बहस हो गई और दादी ने पूरा घर सिर पर उठा लिया। जब टोपी को उसकी माँ ने दादी को उल्टा जवाब देने के लिए पीटा तो उनकी बूढ़ी नौकरानी सीता टोपी को समझाने लगी कि अब वह दसवीं कक्षा में पहुँच गया है, उसे दादी से इस तरह बात नहीं करनी चाहिए। सीता ने तो बड़ी आसानी से कह दिया कि टोपी दसवीं कक्षा में पहुँच गया है, परंतु टोपी के लिए दसवीं कक्षा में पहुँचना इतना भी आसान नहीं था। दसवीं कक्षा में पहुँचने के लिए टोपी को बहुत अधिक मेहनत करनी पड़ी थी। दो साल तो टोपी फेल भी हुआ था। वह पढ़ाई में बहुत तेज था, परंतु उसे कोई पढ़ने नहीं देता था। जब भी टोपी पढ़ाई करने बैठता तो कभी उसके बड़े भाई मुन्नी बाबू को कोई काम याद आ जाता या उसकी माँ को कोई ऐसी चीज़ मंगवानी पड़ जाती जो नौकरों से नहीं मंगवाई जा सकती थी। अगर ये सारी चीज़ें न होती तो कभी उसका छोटा भाई भैरव उसकी कॉपियों के पन्नों को फाड़कर उनके हवाई जहाज़ बनाकर उड़ाने लग जाता। यह तो थी पहले साल की बात। दूसरे साल उसे टाइफाइड हो गया था, जिसके कारण वह पढ़ाई नहीं कर पाया और दूसरे साल भी फेल हो गया। तीसरे साल वह पास हो गया, परंतु थर्ड डिवीज़न में। यह थर्ड डिवीज़न कलंक के टीके के समान उसके माथे से चिपक गया। टोपी के सभी दोस्त दसवीं कक्षा में थे, इसीलिए वह उन्हीं से मिलता और उन्हीं के साथ खेलता था। अपने साथ नवीं कक्षा में पढ़ने वाले में से उसकी दोस्ती किसी के साथ नहीं थी। वह जब भी कक्षा में बैठता उसे बड़ा अजीब लगता था। टोपी ने किसी न किसी तरह इस साल को झेल लिया, परंतु जब सन इक्यावन में भी उसे नवीं कक्षा में बैठना पड़ा तो वह बिल्कुल गीली मिट्टी का पिंड हो गया, क्योंकि अब तो दसवें में भी उसका कोई दोस्त नहीं रह गया था। जो विद्यार्थी सन उनचास में आठवीं कक्षा में थे, अब वो दसवीं कक्षा में थे। जो सन उनचास में सातवीं कक्षा में थे, वे टोपी के साथ पहुँच गए थे। उन सभी के बीच में वह अच्छा खासा बूढ़ा दिखाई देने लगा था। वहीद, जो कक्षा का सबसे तेज लड़का था, उसने टोपी से पूछा कि वह उन लोगों के साथ क्यों खेलता है। उसे तो आठवीं कक्षा वालों से दोस्ती कर लेनी चाहिए, क्योंकि वे लोग आगे दसवीं कक्षा में चले जाएंगे और टोपी को तो आठवीं कक्षा वालों के साथ रहना होगा, तो उनसे दोस्ती करना टोपी के लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। यह बात टोपी को बहुत बुरी लगी और ऐसा लगा जैसे यह बात उसके दिल के आर पार हो गई हो, और उसने उसी समय कसम खाई कि इस साल उसे टाइफाइड हो या टाइफाइड का बाप, वह पास होकर ही दिखाएगा।
परंतु साल के बीच में ही चुनाव आ गए। टोपी के पिता डॉक्टर भृगु नारायण नीले तेल वाले चुनाव लड़ने के लिए खड़े हो गए। अब जिस घर में कोई चुनाव के लिए खड़ा हो, उस घर में कोई कैसे पढ़ सकता है? वह तो अब टोपी के पिता चुनाव हार गए, तब घर में थोड़ी शांति हुई और टोपी ने देखा कि उसकी परीक्षा को ज़्यादा समय नहीं रह गया है। वह पढ़ाई में जुट गया, परंतु जैसा वातावरण टोपी के घर में बना हुआ था, ऐसे वातावरण में कोई कैसे पढ़ सकता था? इसीलिए टोपी का पास हो जाना ही बहुत था। टोपी के दो साल एक ही कक्षा में रहने के बाद जब वह पास हुआ तो उसकी दादी बोली कि वाह, टोपी को भगवान नजरेबंद से बचाए, बहुत अच्छी रफ्तार पकड़ी है। तीसरे साल पास हुआ, वो भी तीसरी श्रेणी में। चलो पास तो हो गया। परंतु लेखक कहता है कि सभी को उसकी मुश्किलों को भी ध्यान में रखना चाहिए कि वह किस वजह से दो साल फेल हुआ और तीसरे साल थर्ड डिवीज़न में पास हुआ।